दादी माँ के इकचालीस आसान नुस्खे ज़रूर सुने। नंबर एक, दूध को हमेशा थोड़ा पतला करके ही पिएँ क्योंकि ज़्यादा गाढ़ा दूध स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है। नंबर दो, मोमोज़ का ज़्यादा सेवन करने से गुर्दे और पेट संबंधी गंभीर बीमारियों का सामना कर, करना पड़ सकता है। नंबर तीन, अगर आप रात को कपड़े बाहर सुखाते हैं तो इससे हमारे स्वास्थ्य पर खराब प्रभाव पड़ता है, साथ ही प्रगति में बाधा पड़ती, उत्पन्न होती है। नंबर चार, जो लोग सुबह नाश्ते में ब्रेड, बटर चीज़ों का सेवन करते हैं तो उन्हें सही पोषण नहीं मिल पाता। नाश्ते में रोज़ाना घर की बनी चीज़ें खाएँ। इसके लिए आप इडली, डोसा, उपमा, पोहा, दलिया ले सकते हैं। इससे शरीर में दिन भर एनर्जी बनी रहेगी। नंबर पाँच, संतरा खाने से दिमागी टेंशन कम होती है, इसलिए डॉक्टर संतरा खाने की सलाह देते हैं। नंबर छः, यदि गर्भवती महिलाएँ रोज़ाना नारियल पानी पीती हैं तो इससे बच्चा सुंदर होता है। नंबर सात, यदि आप चिड़चिड़ापन महसूस करते हैं या मूड खराब है तो दिन में दो से तीन काजू का सेवन करें। नंबर आठ, यदि आप माइग्रेन की समस्या से परेशान हैं तो मेहंदी की पत्तियों को रात में पीसकर पानी में भिगो दें और सुबह खाली पेट छानकर 200 ग्राम के लगभग पी लें, इससे आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। नंबर नौ, खाने पीने की कोई भी चीज़ ज़्यादा गर्म हो तो प्लास्टिक के बर्तन में मत डालें, इससे कैंसर होने का खतरा रहता है। नंबर दस, केवल सेंधा नमक का प्रयोग करें, थायराइड, बीपी और पेट ठीक होगा। नंबर ग्यारह, जो लोग पेट के बल सोते हैं उन्हें हार्ट अटैक का खतरा ज़्यादा रहता है। साथ ही ऐसे लोग और लोगों से ज़्यादा आलसी होते हैं। विद्यार्थी को एग्ज़ाम के पहले एक केला खा लेना चाहिए, इससे आपको एनर्जी बनी रहेगी। नंबर बारह, कच्चे आम के छिलके का काढ़ा बनाकर रख लें। पेट में कीड़े होने पर एक चम्मच भरकर एक से दो दिन पिलाने से पेट के कीड़े खत्म हो जाते हैं। नंबर तेरह, सौंफ का पानी अपने आप में ही बेहद गुणकारी होता है। इस पानी में अगर शहद और नींबू का रस खाली पेट पिया जाए तो इससे गुण और भी बढ़ जाते हैं। इससे शरीर की इम्यूनिटी में सुधार आता है और फैट तेज़ी से कटना शुरू हो जाता है। नंबर चौदह, छोटे बच्चों को दही खिलाने से दांत और हड्डियाँ मजबूत होती हैं क्योंकि इसमें कैल्शियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है। नंबर पंद्रह, सौंफ का सेवन करने से बाल झड़ने की समस्या दूर हो सकती है। नंबर सोलह, सलाद का सेवन दोपहर में खाने के साथ करने से मौसमी बीमारियों में राहत मिलती है। नंबर सत्रह, नीम का रस पीने से मुहासे की समस्या से छुटकारा मिल सकता है।
नंबर अट्ठारह, जिन लोगों, जिन बच्चों की शारीरिक लंबाई कम होती है या शरीर कमज़ोर होता है, उन्हें रोज़ाना पपीता खिलाना चाहिए। नंबर उन्नीस, अगर अचानक पेट में दर्द शुरू हो जाए तो गुनगुने पानी में काला नमक डालकर पी लें, इससे पेट दर्द में बहुत आराम मिल जाता है। नंबर बीस, जुकाम होने पर दूध का दूध या दूध से बनी चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए, इससे आपकी समस्या और भी ज़्यादा बढ़ सकती है। नंबर इक्कीस, झुर्रियों की समस्या को दूर करने के लिए नारियल तेल और शहद को मिक्स कर लें और इसे अपने फेस पर लगा लें। पंद्रह बीस मिनट के के लिए छोड़ दें। इसके बाद हल्के गुनगुने पानी से चेहरे को धोकर साफ कर लें। नंबर बाईस, ज़्यादातर घरों में लोग सुबह नाश्ते में ब्रेड बटर चीज़ों का सेवन करते हैं। यह चीज़ें हाँ बच्चे के शरीर को पोषण नहीं मिल पाता है, इसलिए नाश्ते में केवल घर की बनी चीज़ों का ही सेवन करें, जैसे इडली, डोसा, सांभर, उपमा उन्हें दे सकते हैं। इससे उनके शरीर में दिन भर एनर्जी बनी रहेगी। नंबर तेईस, अगर नींबू पानी पीते हुए नींबू के बीज आपके मुंह में आ जाए तो वह चबाकर खा लें, इससे कई बीमारियां दूर होती हैं। नंबर चौबीस, चेहरे पर चुकंदर का छिलका लगाने से कभी क्रीम लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। नंबर पच्चीस, ठंडा पानी पीने से बांझपन की बीमारी हो सकती है। नंबर छब्बीस, रोज़ाना एक चम्मच करेले का जूस पी लेने से शुगर की बीमारी से बचा जा सकता है। नंबर सत्ताईस, ज़्यादा कैलोरी लेने से बचना चाहिए। कोल्ड ड्रिंक की जगह नींबू पानी और मीठे के लिए सफ़ेद चीनी की जगह गुड़ या शहद का इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर अट्ठाईस, अगर आप मसूर की दाल नियमित रूप से सेवन करते हैं तो आपके शरीर में खून की कमी नहीं होगी और साथ ही शरीर की कमजोरी दूर करता है। नंबर उनतीस, बंद जूते गर्मी के मौसम में इस्तेमाल ना करें, इससे नज़र कमज़ोर हो सकती है। नंबर तीस, बिना हाथ धोए जो लोग खाना खाते हैं उनकी याददाश्त कमज़ोर होने लगती है। नंबर इकतीस, गर्भावस्था में नाशपाती का सेवन करना अमृत के समान माना जाता है। नंबर बत्तीस, हार्ट अटैक जैसी बीमारियों से बचना चाहते हैं तो रोज़ाना प्याज और लहसुन का सेवन करें। सुबह एक सेब जरूर खाएं। नंबर तैंतीस, एक सांस में पानी नहीं पीना चाहिए, इससे सीने में दर्द होने लगता है और पानी हमेशा तीन सांस में और बैठकर घुट घुट करके पीना चाहिए। नंबर चौंतीस, सुबह दूध के साथ नमक और सभी प्रकार की खटाई वाली चीज़ों का प्रयोग नहीं करना चाहिए। दूध को हमेशा अकेले ही पीना चाहिए। नंबर पैंतीस, रोज़ाना एक्सरसाइज ज़रूर करनी चाहिए, इससे शरीर स्वस्थ रहता है और साथ ही शरीर कई गंभीर बीमारियों से दूर रहता है।
नंबर छत्तीस, यदि थायराइड की समस्या है तो चाय में काली मिर्च और सौंठ डालकर पीना चाहिए। इस, इसको रोज़ पीने से थायराइड की समस्या खत्म हो जाएगी। नंबर सैंतीस, हर बात को ज़्यादा सोचने वाले लोग अक्सर डिप्रेशन में पड़ जाते हैं क्योंकि उनका दिमाग भी वही सोचने लगता है और असलियत में होता ही नहीं है, इसलिए किसी भी बात को ज़्यादा ना सोचें। नंबर अड़तीस, खाना खाने के बाद खाली चूल्हे पर तवा ना रखें। गैस बंद करने के बाद तवा कभी भी उसके ऊपर ना छोड़ें। नंबर उनतालीस, कई औरतों की आदत होती है कि शाम का खाना खाने के बाद वह तवे को धोती नहीं है। आपको ऐसा करना अन्न को अपमानित करने के समान माना जाता है। शाम का खाना बनाने के बाद तवे को हमेशा धोकर और सुखाकर ही रखना चाहिए। नंबर चालीस, कभी भी उल्टा मुंह करके ना सोएं क्योंकि उल्टा सोने से सीधा दिल को नुकसान पहुंचता है और इससे खाना भी अच्छे से नहीं पच पाता है। नंबर इकतालीस, फिटकरी के ऊपर अंडे की सफ़ेदी लगाकर मुंह पर मसलने से झुर्रियाँ खत्म हो जाती हैं। नंबर बयालीस, रोज़ाना रात को सोने से पहले एक गिलास पानी में दस बारह किशमिश डालकर रख दें। अगली सुबह खाली पेट किशमिश का पानी पिए और इसके साथ ही किशमिश को चबाकर खा लें। रोज़ाना इसके सेवन से लीवर नेचुरल तरीके से साफ हो जाता है, साथ ही शरीर में मौजूद एक्स्ट्रा फैट बनना बंद हो जाता है और शरीर में खून की कमी भी दूर होगी। नंबर तैंतालीस, दांत दर्द से परेशान है तो दांत के नीचे लौंग रख लें, इससे दांत दर्द ठीक हो जाता है। नंबर चौवालीस, चालीस की उम्र के बाद महिलाओं की स्किन अपनी नेचुरल कमी खोने लगती है। इसके लिए रोज़ाना मुंह धोने या नहाने के बाद अपने चेहरे को मॉइस्चराइज करना ना भूलें। ऐसा करने से आपकी स्किन लंबे समय तक जवान नजर आएगी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।